हेलो एवरीवन, आज मैं आप सभी के सामने लेकर आई हूँ बहुत ही important tips to face an interview for a job. जी हाँ, क्या कारण रहते हैं आपके जॉब में सेलेक्ट नहीं होने के और ऐसी गलती दोबारा ना हो, इस वीडियो को आप एंड तक देखिए क्योंकि आपको मैं एक स्पेशल टिप देने वाली हूँ जिससे आपकी सिलेक्शन की पॉसिबिलिटी बहुत इंक्रीज हो जाएगी। फर्स्ट टिप है, 70% लोगों को इसलिए रिजेक्शन का सामना करना पड़ता है कि वो आई कांटेक्ट नहीं बना पाते और ये आई कांटेक्ट नहीं बनाने का कारण आप में ट्रस्ट एंड कॉन्फिडेंस की कमी है। सेकंड पॉइंट है, 50% लोगों को रिजेक्शन का सामना इसलिए करना पड़ता है कि जिस ऑर्गेनाइजेशन में वो INTERVIEW देने के लिए जा रहे हैं उनको उस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन ही नहीं रहती है, यानी कि वो ऑर्गेनाइजेशन किस काम में डील करती है या किस चीज़ का बिजनेस वो करती है वो आपको पता होना चाहिए। थर्ड पॉइंट है the way you enter the room. जब भी आप HR रूम के अंदर एंटर्ड करते हैं तो आप एटीट्यूड के साथ में न जाएं, बहुत ही शालीनता के साथ जाएं। आप जब भी उस रूम के अंदर एंटर्ड हो, वॉक सॉफ्टली। नेक्स्ट पॉइंट है योर सिटिंग पॉस्चर। आप टेबल पर ऐसे हैंड्स को फोल्ड करके न बैठें। HR से आई कांटेक्ट बनाते हुए एक स्माइल आपके फेस पर हमेशा रहने चाहिए। लास्ट में आपको एक टिप देने वाली थी, वो टिप ये है कि जब इन सब चीज़ों का आप सामना अच्छे से कर लेंगे तो HR आपसे पूछेंगे what is your expectations about your salary, तब आपको हायर सैलरी डिमांड नहीं करनी है। हायर सैलरी डिमांड करते हैं तो ये समझा जाता है कि ये यहाँ सैलरी के लिए आया है, ये यहाँ सिर्फ पैसे के लिए आया है। The answer should be I am here to create value, not for money. The value creates me and salary is automatically created. This should be answer of this question. तो कैसे लगे आपको ये टिप्स एंड स्पेशल टिप? अगर वीडियो पसंद आए do hit the like button and subscribe to my channel for more interesting videos. अगर आप मुझे Facebook एंड Intagram पर देख रहे हैं तो मेरे पेज को फॉलो करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, take care and bye.